हेलो फैमिली, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। और यहाँ पर ये क्या बिटकॉइन थोड़ी सी जो मोमेंटम दिखा रहा है, इसी से हम सब खुश होने लगते हैं आज की डेट में। लेकिन अगर ओवरऑल डाटा को खंगालते हैं, और हमारा काम है आपके साथ में यहाँ पे लगातार जो भी इंटरेस्टिंग डाटा निकल के आ रहा है और वो आपके साथ में शेयर करते रहें। जो अभी जो हम आज की डेट में जो डाटा शेयर करने वाले हैं आपके साथ में इस वीडियो के अंदर, वो भी कहीं ना कहीं बताता है कि हम बॉटम के आसपास है या हम बॉटम यहाँ पे देख चुके हैं। यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं समझने के लिए और हमारी कोशिश रहती है कि हम आपका यहाँ पे बेस मजबूत करें ताकि आप तैयार रहें, आपके पास में सारे जो अस्त्र शस्त्र रहें, जिससे आप आने वाले टाइम के अंदर एक जो साइकिल घूमता है, अभी हम फ़कीरी वाले लेवल पे हैं, एक साइकिल घूमता है अमीरी की तरफ जाएं, यानी कि जो हर चार साल के अंदर आप देखते हो ना, एक साइकिल घूमता है। और कई लोग यहाँ पर फ़कीरी से अमीरी की तरफ जाते हैं, लेकिन कई जो ऊपर साइकिल के अंदर घूमते हैं वो अमीरी से फ़कीरी की तरफ आते हैं। तो यहाँ पर जिस लेवल पे इस टाइम पे हैं हम, यहाँ पर पूरा चांसेस है कि आप जो है यहाँ से पैसा बना सकते हो, गंवाने के चांसेस थोड़े कम लगते हैं। यहाँ पर ध्यान रखिएगा, सारी चीज़ें कुछ भी पॉसिबल हो सकता है, क्या cryptocurrency मार्केट हो या ज़िंदगी हो, लेकिन हमें हर चीज़ के लिए तैयार रहना चाहिए। तो आज जो जो इंटरेस्टिंग डाटा सामने निकल के आया है वो आपके साथ में शेयर करना बहुत ज़रूरी है। हमें लगा ये आपके साथ में शेयर कर देते हैं। आपने बिटकॉइन हाल्विंग या चार साल का जो चक्का है, आपने लगभग हर किसी से सुना होगा, ये चार्ट आपने देखा भी होगा कि हर चार साल के अंदर एक बुल रन आता है और उसके लिए हमें जो है दो तीन साल के लिए तैयारी करनी पड़ती है। तो समझ लीजिए अभी हम तैयारी कर रहे हैं ताकि आने वाले टाइम के अंदर जब ये साइकिल घूमे और जो है ये हमें पैसा बनाने का मौका मिले तो हम मिस ना कर दें। ये चार्ट आपने अक्सर देखा होगा, लेकिन बहुत सारे लोग इसको समझ नहीं पाते कि एक्चुअल में ये चार्ट है क्या, ये बुल साइकिल बनता क्यों है, या ये ये हर चार साल में क्यों कहते हैं। बहुत सारी चीज़ें वो जो है समझ में आ जाती हैं, लेकिन ये होता क्यों है, बेसिक्स जो है आपको आना चाहिए। और हमारा काम है कि आपके बेसिक्स को स्ट्रॉन्ग करें ताकि आने वाले टाइम के अंदर आपको कॉन्फिडेंस रहे, टेक्नोलॉजी पे कॉन्फिडेंस रहे कि ये हो क्या रहा है। और यहाँ पे इथीरियम के फाउंडर की बात करते हैं, उनका कल परसों का ही शायद इंटरव्यू है ये, उन्होंने बोला है कि प्राइस से ज़्यादा टेक्नोलॉजी पे फोकस करो। अगर आपके माल की क्वालिटी होगी तो आपके प्राइस आने वाले टाइम में ऊंचे ऊंचे दाम पे भी बेचोगे तो वो बिकेंगे, लेकिन ये चीज़ें आपको समझ में आनी चाहिए। तो ये चार्ट आपने सुना होगा, बिटकॉइन हाल्विंग हर चार साल के अंदर होती है और उसके बाद बुल साइकिल आता है। और अभी की बात करते हैं, लगभग सवा साल के आसपास है जो अगला बिटकॉइन हाल्विंग होनी है।
अब बिटकॉइन हाल्विंग क्या होती है बहुत सारे लोगों को पता होगा, तो प्लीज़ जो जिन भाई बहनों को नहीं पता है उनको भी थोड़ी सी आज नॉलेज दे देते हैं, थोड़ा डिटेल में बात कर लेता हूं उसके, ताकि उनको भी आपको, आपके साथ में उनको भी पता चले कि क्यों होता है ये, क्यों साइकिल घूमता है। तो ये चार्ट जैसे आपको दिख रहा है 2009 के अंदर बिटकॉइन के जो है हम सबको पता है सामने आया था और पहला जो ब्लॉक बना था वो जेनेसिस ब्लॉक कहते हैं, उसके हर चार साल में, और ये चार साल फिक्स नहीं होते, ये ब्लॉक्स पे डिपेंड करता है। तो कुछ पर जो है ब्लॉक्स होते हैं उनके बाद में हाल्विंग ऑटोमेटिकली हो जाती है। ये जो है सतोशी नाकामोतो ने उस चीज़ के अंदर, उस सॉफ्टवेयर के अंदर आप कह लीजिए या उस कोड के अंदर डाला हुआ है। तो ऐसे करते करते बिटकॉइन हाफिंग, बिटकॉइन आधा नहीं होता, बिटकॉइन की प्रोडक्शन, बिटकॉइन की माइनिंग आधी हो जाती है। तो अभी जब शुरुआत हुई थी 2009 की के, के अंदर बिटकॉइन की, तब बिटकॉइन बनते थे 50, उसके बाद 2012 के बाद बनने शुरू हुए 2016 तक वो बनने शुरू हुए 25, उसके बाद जो है 2025 से लेके 2016 से लेके 2020 तक जो बनने शुरू हुए साढ़े बारह, और अभी की प्रोडक्शन बात करते हैं तो सवा सिक्स पॉइंट टू फाइव, सवा छः बिटकॉइन इस टाइम पे बन रहे हैं। और अब जो बिटकॉइन हाफिंग जो कि अगले सवा साल के अंदर होनी है, और उसके बाद में कितने बनेंगे, कई लोग एकदम से बोल देते हैं, आधा कैलकुलेशन नहीं समझ में आती, बोल देते हैं सवा तीन बनेंगे। नहीं, 3.125, कई बार कैलकुलेशन जो है हमने भी शुरुआत में किसी किसी से बोला था तो हमें भी सवा तीन ही तो बनेंगे, लेकिन 3.125 बिटकॉइन वहाँ बनेंगे, उसके बाद प्रोडक्शन वहाँ पे होगी। ऑब्जर्व करने की क्या बात है, जब भी बिटकॉइन की हाल्विंग हुई है उसके बाद सेम प्राइस अगली हाल्विंग पे कभी नहीं रहा है, बल्कि उससे अच्छा खासा 5-10 गुना ज़्यादा ही रहा है। हम यहाँ उम्मीद नहीं कर रहे हैं कि एक लाख डॉलर हो जाए अगली हाल्विंग पे, लेकिन हम शौक नहीं होंगे, लेकिन हम उम्मीद कर रहे हैं कि कम से कम चालीस पचास हज़ार डॉलर इसका प्राइस हो सकता है, पूरी पॉसिबिलिटी यहाँ पर इसकी है। अब जो समझने की बात है यहाँ पर कि एक तो प्राइस मैंने बताया 2012 में जब पहली हाल्विंग हुई थी तब 12 डॉलर इसका प्राइस था, उसके बाद में सिक्स फिफ्टी एट रहा। 2016 में जब हाल्विंग हुई थी उस दिन उसका प्राइस 658 था। 2020 में जब हाल्विंग हुई थी 8572 डॉलर्स था। तो अगली हाल्विंग में क्या हो सकता है आप यहाँ पे जो है खुद आइडिया लगाइए। तो एक फेज़ जो 4 साल का घूमता है और ये भी डेट फिक्स नहीं होती है। तो यहाँ पर अगली जो हाल्विंग की बात हो रही है वो फरवरी 2024 से लेके आपका मई जून 2024 तक कुछ भी हो सकता है। अमूमन इन्हीं महीनों के अंदर जो है ये हाल्विंग होती है।
तो ये तो बिटकॉइन हाल्विंग और ये जो प्रोडक्शन हाफ होती है उसका इम्पैक्ट एकदम से नहीं पड़ता। आप देखोगे हम वहाँ बैठ के हमने दो दो हाल्विंग तो ऑब्जर्व की हैं कि जिस टाइम पे हाल्विंग हुई है कि क्या एकदम से प्राइस इम्पैक्ट पड़ता है? नहीं, एकदम से प्राइस का इम्पैक्ट नहीं पड़ता। प्रोडक्शन आधी हो रही है, डिमांड एंड सप्लाई का इम्पैक्ट तो पड़ता है लेकिन स्लोली ग्रेजुअली पड़ता है, और वो जो है हमें दो चार छः एक महीने एक साल के अंदर देखने को मिलता है। और उसके बाद हमने हमेशा बिटकॉइन को ऊपर जाते देखा है, एक बुल साइकिल वहाँ पे बनते देखा है। तो सवा साल जो है, जहाँ एक साल कट गया है ऑलमोस्ट, ऑल टाइम हाई नवंबर के अंदर था पिछले साल 2021 में 69,000 हमने देखा। एक साल तो गुजर गया है, तो ये सवा साल भी ऐसे हंस के हंसते मुस्कुराते जो है निकल जाना चाहिए। लेकिन अपॉर्चुनिटी देखो, बिटकॉइन ने बीस हज़ार डॉलर के नीचे कितने तीन चार महीने हो गए हैं इसको रहते रहते, और कितनी अपॉर्चुनिटी ये यहाँ पे दे रहा है। अब सर कई लोग बोलेंगे कि आपने ऊपर की तो बात कर दी, अब अगर इस कैलकुलेशन ले, को लेते हैं जो हमने अभी चार्ट दिखाया, इस साइकिल के हिसाब से तो ये दो ढाई लाख डॉलर भी इन फ्यूचर हो सकता है, अगली हाल्विंग के अगले बुल रन के अंदर पॉसिबल है। लेकिन यहाँ पे हमने ऊपर की तो बात कर ली, नीचे की भी बात कर लो, अभी तो हम अभी की बात कर लो, आज की बात कर लो, मुंगेरी लाल के हसीन सपने क्यों दिखा रहे हो? कई लोगों के दिमाग में ये भी बात होगी। तो यहाँ पर एक और इंटरेस्टिंग जो डाटा निकल के आया है, चार्ट से ज़्यादा अच्छे से समझ में आता है, तो इसलिए हम आपके साथ में कोशिश करते हैं ज़्यादा से ज़्यादा चार्ट जो है शेयर करें। ग्लास नोट का ये डाटा है कि और draw down all time high से अगर नीचे जाता है, बहुत सारे लोगों को पता ही है, सबको रटा भी होगा, अस्सी परसेंट के आसपास की कैलकुलेशन होती है। एग्जैक्ट फिगर भी आज हम आपके साथ में यहाँ रखते हैं। जब 2011 के अंदर ये ऊपर जाके नीचे गया था तो आपने देखा होगा तो लगभग 93.6% ये अपना जो हाई बनाया था उससे नीचे चला गया था। फिर 2015 के अंदर बेयर मार्केट जो चली थी अपने ऑल टाइम हाई से ये लगभग 85.2% नीचे आया था। फिर अगर जो 2017 के बाद में जो जब इसने लगभग बीस हज़ार डॉलर छुआ था उसके बाद नीचे आया था, फिर इसने 83% के आसपास जो है डाउन देखा था। तो ऑन एन एवरेज 80% के आसपास ये रहता है। फिर जब कोरोना का टाइम आया था मार्च 2020 में, वो कोई हाल्विंग से लेना देना नहीं था, लेकिन इतना बड़ा क्राइसिस था, इतने लोगों जिन्हें अपनी ज़िंदगी को गंवाया और हर कोई जो है छुपा बैठा था, डर के मारे नहीं, लेकिन ये बात सही है कि प्रिकॉशंस जो है लेना बहुत ज़रूरी था और वो फेज़ बड़ा टफ था आप सबके लिए, हमारे सबके लिए। और हमने तो अपने घर के अंदर बहुत सारे लोगों को गंवाया है, तो इस, इसका दुख हमें, हम, हमसे ज़्यादा शायद ही कोई समझ पाए जो अपने, अपने लोगों को गंवाता है।
चलो वो चीज़ फिर कभी बात करेंगे, लेकिन यहाँ पर 2020 बड़ा टफ रहा, उसकी वजह से इकोनॉमी पे भी इम्पैक्ट पड़ा और लोगों की ज़िंदगी पे भी, इसकी वजह से भी 75% के आसपास डाउन गया था दोबारा से। लेकिन यहाँ पर करंटली भी 75% के आसपास डाउन है और यहाँ 2022 के अंदर जो लो बनाया था पंद्रह हज़ार तीन सौ चार पाँच सौ डॉलर के आसपास, वो लगभग 77%। तो अगर इस कैलकुलेशन को भी लेते हैं तो यहाँ पर अगर 83 या 85% तक लेते हैं ऑन एन एवरेज तो क्या लगता है? तो यहाँ पर अगर इस कैलकुलेशन को लेते हैं, जो ये, ये वेरिएशन को लेते हैं, तो ये जो प्राइस रेंज बनती है वो 12,000 से लेके 15,500 डॉलर के बीच में बनती है। तो अगर पूरी वेरिएशन को लेते हैं तो बॉटम या तो ये हो चुका है या हम बॉटम के आसपास हैं, इसको हम नहीं झुटला सकते हैं। तो हो सकता है अगले एक क्वार्टर के अंदर जो है हमें थोड़ी और वोलेटिलिटी एक विक बन, बनते दिखे, लेकिन विद इन अ मंथ वो वहाँ से रिकवर कर जाए। लेकिन फ़िलहाल जिस हिसाब से ग्लोबल सिचुएशन सुधर रही है, जिस हिसाब से चीज़ें अच्छी हो रही हैं, तो चांसेस ज़्यादा बढ़ गए हैं कि आने वाले टाइम के अंदर यहाँ से रिकवरी और आपको देखने को मिले। ये आपको समझ में आ गया कि नीचे कितना जा सकता है, ये आपको समझ में आ गया साइकिल कैसे घूमता है, ये आपको समझ में आ गया कि आने वाले टाइम के अंदर ये कितना ऊपर तक जा सकता है। यहाँ पर ये सारी चीज़ें तो ठीक हैं, लेकिन क्यों आने वाले टाइम के अंदर एक और जो इंटरेस्टिंग डाटा निकल के आया है, क्यों आने वाले टाइम के अंदर है या हम बॉटम के आसपास हैं या यहाँ से रिकवरी हो सकती है। हमारी पुरानी वीडियोस देखिएगा, डेली हम कुछ ना कुछ या हर दूसरे दिन कुछ ना कुछ ऐसी इंटरेस्टिंग चार्ट्स लाते हैं जो आपको बताते हैं। ये सारे इंडिकेशन ही तो हैं, ये सारा बताते तो हैं कि अपॉर्चुनिटी है, लेकिन हम यहाँ पर अपॉर्चुनिटी देखते हैं आने वाले, ए, आ, या फिर हम चालीस पचास हज़ार डॉलर पे आएगा, फिर वहाँ पे वही है ना साइकिल जो घूमता है, अमीरी से फ़कीरी से अमीरी की तरफ जाना चाहते हैं, अमीरी से फ़कीरी की तरफ जाना चाहते हैं। वाह, ये तो एक नया चीज़ हो गई, नई टर्म हो गई, अमीरी से फ़कीरी, फ़कीरी से अमीरी। कहाँ जाना चाहते हैं वो आपको यहाँ डिसाइड करना है। लेकिन एक और इंटरेस्टिंग जो डाटा निकल के आया है, bitcoin realised profit and loss का जो चार्ट है, ग्लास नोट का ये डाटा है, अगर उसके हिसाब से देखते हैं तो bitcoin hit an all time high जो अपने है ऑल टाइम हाई को हिट कर चुका है। अभी तक इतना नहीं गया है जो इनका realised profit versus losses ratio है, अभी तक ऐसी चीज़ नहीं देखने को मिली थी। और अगर इस चार्ट को भी देखते हैं 2011 के अंदर जो साइकिल था तब ये ऑलमोस्ट इतने इस लेवल पे आया था। और उसके बाद में जो ये रेड लाइन आपको दिख रही है ना नीचे, जो चार्ट के अंदर रेड दिख रहा है आपको, तो समझ लीजिएगा इस चीज़ की बात हो रही है। इतना नीचे कभी भी नहीं गया अगर कंपेयर करते हैं प्रॉफिट एंड लॉस की रेशियो को। फिर 2015 के साइकिल के अंदर भी ऑलमोस्ट जब बेयर मार्केट चल रही थी ये इस लेवल पे आया था। फिर 2018 के साइकिल में भी जब ये बेयर मार्केट चल रही थी इस, इस लेवल तक आया था। ये भी इंडिकेट यही कर रहा है कि अगर अभी की बात करते हैं तो लगभग उसी लेवल को ये यहाँ पे छू रहा है।
यहाँ से पूरे चांसेस हैं, ये भी इंडिकेट करता है कि हमने बॉटम देख लिया है, बॉटम के आसपास हैं और यहाँ से ज़्यादा चांसेस हैं रिकवरी करने के। तो एक कैलकुलेशन आप बताओ, मान लीजिए अगर आपके पास में कुछ फंड्स हैं जो आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो, अब बारह चौदह हज़ार डॉलर का वेट करो या यहाँ पे लो, कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ने वाला। अगर आप जो है कैलकुलेशन ले रहे हो कि मुझे ऑल टाइम हाई देखना है, या यहाँ से अगर रिवॉर्ड रेशियो की बात करते हैं, प्रॉफिट रेशियो की बात करते हैं लॉस से ज़्यादा, तो क्या हो सकती है। तो डिपेंड डिसाइड आपको करना क्या कैलकुलेशन है। आपको बारह हज़ार पे वेट करना है, बारह हज़ार पे वेट करो, यहाँ पे लेना है यहाँ ले लीजिए। अगर यहाँ बारह हज़ार नहीं आया और यहीं से रिकवर कर गया तो फिर क्या, ये चीज़ आपको डिसाइड करनी है। पूरी कैलकुलेशन आप यहाँ पे करके चलिएगा। हमारा काम था आपको डाटा शेयर करना और ये सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आपको देना। तो ये जो डाटा है ना, रियलाइज्ड प्रॉफिट एंड लॉस का भी, ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग है और ये भी आपको क्या बताता है, यही बताता है कि शायद हमने बॉटम देख लिया है, बॉटम के आसपास है। और ज़्यादातर जो आज की डेट में डाटा निकल के आ रहे हैं, ऑन चेन ऑफ चेन, वो यही बता रहे हैं कि हम अपॉर्चुनिटी के लेवल पे हैं, फ़कीरी के लेवल पे हैं, फ़कीरी से अमीरी के लेवल पे जाने के लिए हैं, ना कि हम अमीरी से फ़कीरी की तरफ आने के लिए हैं। यहाँ पे रिस्क थोड़ा कम है अगर हम यहाँ पे देखते हैं प्रॉफिट बनाने की बात। ये तो थी दोस्तों बात जो हमने करी, जो डाटा निकल के आता है, सारी चीज़ें जो निकल के आती हैं। अब बात कर लेते हैं कि यहाँ पर टेक्निकली क्या लगता है। short term के हिसाब से भी बताऊंगा और long term के हिसाब से भी बताऊंगा कि कहाँ किस लेवल से ऊपर जाएगा तो हम एक कंफर्मेशन मिलती है कि हम ट्रेंड रिवर्सल की तरफ जा रहे हैं। अभी अगर short term में देखते हैं तो आप देखोगे नो जो डेली मूविंग एवरेज है और 21 जो डेली मूविंग एवरेज है वो फिलहाल इसके लिए सपोर्ट बन के आ रहा है, जो कि आता है लगभग साढ़े सोलह हज़ार डॉलर के आसपास। इस पर टिका हुआ है, इसके ऊपर जा रहा है, जो कि एक इंपॉर्टेंट अच्छा सिग्नल है। अगर इसके ऊपर बना रहता है तो इसका अगला टारगेट अट्ठारह हज़ार डॉलर आ सकता है, और अट्ठारह हज़ार डॉलर, फिर उन्नीस हज़ार डॉलर, फिर जो आता है इक्कीस हज़ार तीन सौ डॉलर। ये देखते हैं short term के अंदर। अगर सपोर्ट की बात करते हैं तो साढ़े सोलह हज़ार इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, उसके बाद मिलती है लगभग सोलह हज़ार डॉलर short term में, और फिर मिलती है पंद्रह हज़ार तीन सौ डॉलर। लेकिन अगर मैं बड़े टाइम फ्रेम के अंदर देखता हूं तो आपको रियलाइज़ होगा कि ये क्यों आने वाले टाइम के अंदर जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है जिसको ब्रेक करना इसके लिए ज़रूरी है, वो आता है लगभग बाईस हज़ार सात सौ डॉलर। क्योंकि अगर मैं बात करता हूँ नो मंथली मूविंग एवरेज या पचास मंथली मूविंग एवरेज, वो वहीं पे आते हैं। तो इसके ऊपर जाना इसके लिए ज़्यादा ज़रूरी है अगर हम चाहते हैं एक ट्रेंड रिवर्सल देखना। तो ये भी एक सिग्नल आपको यहाँ पे देता है कि आने वाले टाइम के अंदर अगर इस लेवल से ऊपर जाएगा तभी हम एक ट्रेंड रिवर्सल यहाँ पे देखेंगे, क्योंकि अच्छे खासे चार पाँच महीने से ये इसके नीचे बना हुआ है। तो इस चीज़ पे आपको यहाँ पे नज़र बना के रखनी है।
तो दोस्तों ये तो थी ओवरऑल चीज़। उम्मीद करता हूँ आपको बहुत कुछ समझ में आया होगा, सीखने को मिला होगा हमारी वीडियो से। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है, कंटेंट आपको लगता है कि हम कोशिश कर रहे हैं आपको जो है इन्फॉर्मेटिव वीडियो बना के दे सके, तो हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हमारा भी मोटिवेशन बना रहे और आप भी जो है कुछ एज हमारी जो वीडियो से कुछ एजुकेशन ले रहे हैं तो शेयर भी कीजिए फ्रेंड्स के साथ में, फैमिली के साथ में, ताकि उनका भी आप फ़ायदा यहाँ पे कर सकें। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है, काम की लगी है, लाइक ज़रूर करके जाइए, शेयर कर दीजिए, ट्विटर Telegram को फॉलो भी कर लीजिए, हमारे नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ उसी से हमें फॉलो कीजिएगा। बहुत सारे स्कैमर भी हमारे नाम से स्कैम करने की कोशिश कर रहे हैं, उससे आप बच पाओगे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, अभी के लिए मैं विदा लेता हूँ। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कमाते रहिए। आपका दोस्त पंकज। थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद।